नेक्स्ट कंडीशन में हम आ जाते हैं, जब लेखक उस विपत्र को भुना लेता है। इस कंडीशन में जब विपत्र का धारक भुगतान तिथि से पहले ही उस विपत्र को बैंक से बट्टे पर भुना ले, ऐसी कंडीशन में केवल लेखक के यहाँ प्रविष्टि होती है, स्वीकर्ता के यहाँ इसकी कोई प्रविष्टि नहीं होती है। फिलहाल हम देखें कि लेखक के यहाँ कौन सी प्रविष्टि होती है, तो लेखक अपने यहाँ एंट्री करता है बैंक खाता डेबिट, बिल पर बट्टा खाता डेबिट, प्राप्य विपत्र खाता से bank account debit, discount on bill account debit to bills receivable account. स्वीकर्ता के यहाँ इसकी कोई प्रविष्टि नहीं की जाएगी क्योंकि इसमें यहाँ पे कोई रिलेशन स्वीकर्ता से नहीं बना। भुनाने की एंट्री से स्वीकर्ता का कोई पक्ष प्रभावित नहीं होता है, इसलिए ये जो एंट्री है सिर्फ लेखक के पुस्तक में की जाएगी। नेक्स्ट स्टेप, जब एक लेखक विपत्र को बट्टे पे बट्टे पे भुनाता है बैंक से, तो कुछ बातों का उसको जो ध्यान रखना होता है, कुछ नई बातें जो इसमें निकल कर आती हैं उन पे एक नज़र डालें। तो एक तो हम यहाँ पे देखते हैं कि इसमें हम बार-बार जो बात कर रहे हैं कि बट्टे पे भुना लेता है, तो बट्टा क्या है, कितना उसको डिस्काउंट मिलेगा, क्या उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, ईयरली होगा, क्वार्टरली होगा, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो एक तो सीधी सी बात है कि विपत्र में जो निर्धारित की गई है बट्टे की राशि, उसके अकॉर्डिंग समझौते के अनुसार जो रेट ऑफ डिस्काउंट निर्धारित किया गया उसके अनुसार ही ये डिस्काउंट मिलेगा और प्रति वर्ष के आधार पर इसकी कैलकुलेशन की जाएगी। दूसरी एक बात ध्यान में रखने योग्य ये है कि बट्टे की गणना जब की जाएगी तो विपत्र के भुगतान की तिथि और विपत्र के भुनाने की तिथि दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उस पे बट्टे की गणना की जाएगी। एक उदाहरण से इसको अच्छे से समझते हैं। मान लीजिए ए ने बी पर पाँच हजार रुपए की राशि का एक विपत्र लिखा, एक जनवरी को लिखा, एक जनवरी को ए ने बी पर एक विपत्र लिखा पाँच हजार रुपए की राशि का, तीन माह की अवधि का विपत्र लिखा था। अब तीन माह की अवधि का विपत्र मतलब पूरा जनवरी, फरवरी और March, thirty first March and plus three days इसकी जो ड्यू डेट थी वो थी। लेकिन विपत्र का लेखक यानी कि ए जो है इसको एक माह पूर्व बट्टे पर भुना लेता है। तो कितने दिन पहले वो बट्टे पे भुनाया? एक माह पूर्व। तो यहाँ पर हम बट्टे की कैलकुलेशन केवल एक महीने के आधार पर ही करेंगे, ये हमको ध्यान में रखना होता है। अगली एक महत्वपूर्ण बात ये होती है कि इस कंडीशन में बट्टे की गणना करते समय अनुग्रह दिवस का भी विचार करना जरूरी होता है। तो ये हमने देखा, कुछ ऐसी कुछ विशेष बातें हमने देखी जब वो विपत्र को बट्टे पर भुनाता है। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
राजेश ने 1 अप्रैल 2008 को चार हज़ार रुपए का माल सुरेश से क्रय किया। राजेश ने इसके लिए तीन माह की अवधि का एक विपत्र स्वीकार किया। उस तिथि को सुरेश ने उक्त विपत्र को पाँच प्रतिशत बट्टे पर बैंक से भुना लिया। देय तिथि पर विपत्र का भुगतान कर दिया गया। राजेश और सुरेश की पुस्तकों में जनरल की आवश्यक प्रविष्टियाँ कीजिए। क्योंकि इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर राजेश ने सुरेश को माल बेचा है, यानी कि राजेश विक्रेता है और सुरेश क्रेता है। यहाँ हमको बहुत सावधानी से समझ लेना है कि लेखक यानी ड्रॉवर कौन है और स्वीकर्ता यानी कि एक्सेप्टर कौन है। तो जो माल बेचता है, विक्रेता होता है, वो विपत्र को लिखता है, यानी कि वही लेखक, वही ड्रॉवर होता है। और जो माल खरीदता है, क्रेता होता है, वही स्वीकर्ता यानी कि एक्सेप्टर होता है। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि राजेश ने माल क्रय किया है सुरेश से, यानी कि सुरेश जो है वो विक्रेता है और राजेश जो है वो क्रेता है। तो जो विक्रेता होता है वो विपत्र लिखता है, बिल लिखता है, यानी कि वो लेखक यानी ड्रॉवर कहलाता है। यानी कि यहाँ पर सुरेश जो है वो विक्रेता है, लेखक यानी ड्रॉवर है और राजेश जो है वो क्रेता यानी कि एक्सेप्टर है। तो सबसे पहले हम एंट्री करेंगे सुरेश यानी विक्रेता जो है, ड्रॉवर जो है उसकी पुस्तकों में। और फ़र्स्ट एंट्री जबकि वो राजेश को माल बेचेगा तो वो एंट्री करेगा फ़र्स्ट फ़र्स्ट अप्रैल को। Rajesh debit to sales account being good sold to Rajesh on credit four thousand. Fourth जुलाई को उसने बिल लिखा है राजेश पे, इसके लिए वो एंट्री करेगा bills receivable account debit to Rajesh being acceptance given by Rajesh. जब स्वीकृत होकर उसे प्राप्त होता है बिल तो फोर थाउज़ेंड से उसकी एंट्री की जाएगी। और जब वो उस बिल का भुगतान कर लेता है, बट्टे पर भुना लेता है, तो एंट्री होगी फोर्थ जुलाई को bank account debit bills discount account debit to bills receivable account being bill discounted with the bank five percent per annum. Four thousand का ये बिल था और पाँच प्रतिशत बट्टे पर उसको भुना लेता है क्योंकि तीन माह की अवधि के लिए बिल था तो तीन माह के लिए ही हम इंटरेस्ट यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे, जो कि हो जाएगा four thousand into five into three divided by twelve into hundred, यानी फिफ्टी रुपीज हम यहाँ पर बिल्स ऑफ़ डिस्काउंट ले लिखेंगे। टोटल जो बिल था वो फोर थाउज़ेंड का था। डिस्काउंट अगर हम इसमें से माइनस कर देते हैं तो ये बिल जो कैश की जो अमाउंट हो जाएगी, जो हम बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं, वो हो जाएगी three thousand nine hundred fifty. Fifty rupees discount में आ जाएगा और टोटल बिल्स रिसीवेबल की अमाउंट हो जाएगी फोर थाउज़ेंड। राजेश की पुस्तक में हम जनरल एंट्री करेंगे। राजेश।
स्वीकर्ता है, एक्सेप्टर है, तो इसके पुस्तक में फ़र्स्ट एंट्री हो जाएगी क्योंकि ये माल खरीदेगा, क्रेता है, तो फ़र्स्ट एंट्री होगी purchase account debit to Suresh being goods purchase credit from Suresh 4000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। सेकेंड, जब बिल ये एक्सेप्ट करेगा तो ये एंट्री हो जाएगी Suresh debit to bills payable account being given acceptance on bill of exchange 4000 का। और जब पेमेंट हो जाएगा बिल पर तो एंट्री की जाएगी 4 जुलाई को bills payable account debit to cash 4000। एक जनवरी 2006 को विश्वनाथ ने कपिल देव को 2000 रुपए की क्रिकेट की गेंद, बल्ले आदि बेचे। कपिल देव ने 1000 रुपए नगद दिए तथा शेष राशि के लिए तीन माह की अवधि का एक विपत्र स्वीकार करके विश्वनाथ को लौटा दिया। विश्वनाथ ने 4 फरवरी को इस विपत्र को अपने बैंक से 6% प्रतिवर्ष की दर से बट्टे पर भुना लिया। देय तिथि पर विपत्र का भुगतान कर दिया गया। उपयुक्त व्यवहारों का लेखा दोनों पक्षों की नकल बही में कीजिए। इस प्रश्न में विश्वनाथ ने कपिल को क्रिकेट की गेंद, बल्ले आदि बेचे हैं, यानी कि विश्वनाथ जो है वो विक्रेता है और यानी ड्रॉवर है, लेखक है, ये विपत्र लिखेगा। और कपिल देव जो है वो परचेसर है, परचेस करता है, क्रेता है, ये विपत्र को स्वीकृत करेगा। हमको ये देखना होता है कि ड्रॉवर कौन है और एक्सेप्टर कौन है, ताकि हम उनकी पुस्तकों में अलग-अलग एंट्री कर पाए। तो सबसे पहले हम ड्रॉवर यानी कि लेखक यानी विश्वनाथ की पुस्तक में एंट्री करेंगे, जबकि उसने कपिल देव को कुछ सामान बेचा, तो इसके लिए हम एंट्री करेंगे Kapil Dev debit to sales account goods sold on credit 2000। Second, इससे कुछ एक हजार रुपए की राशि जो हमको नगद मिली है उसकी हम एंट्री कर लेंगे फर्स्ट जनवरी को, तो ये एंट्री हो जाएगी cash account debit to Kapil Dev cash received 1000। और बाकी जो 1000 के अमाउंट है उसके लिए इसने बिल लिखा है जिसकी जिसकी एंट्री हो जाएगी bills receivable account debit to Kapil Dev acceptance receive for three month 1000 से इसकी एंट्री करेंगे। और फोर्थ फरवरी को क्योंकि इसको बट्टे पर भुना लिया गया है तो इसकी एंट्री हम करेंगे bank account debit discount account debit to bills receivable account. और कैलकुलेशन इसमें हम कर लेंगे क्योंकि 1000 का ये बिल था, 6% इस पे डिस्काउंट है, और क्योंकि 4 फरवरी को इसको बट्टे पे भुना लिया गया, यानी कि ये जनवरी में केवल रहा, तो यहाँ यहाँ पर हम तीन माह की अवधि का ये विपत्र लिखा गया था और 4 फरवरी को ही भुना लिया गया, तो केवल दो महीने का हम इसमें डिस्काउंट कैलकुलेट कर लेंगे। तो ये हो जाएगा 1000 thousand into six into two divided by twelve into hundred ten rupees. और नेट अमाउंट जो इसकी हो जाएगी, जो रिसीव होगी वो हो जाएगी 910 और टोटल अमाउंट जो होगी वो हो जाएगी 1000।
वैसे ही अब हम कपिल देव के यहाँ एंट्री कर लेंगे तो ये हो जाएगा purchase account debit to Vishwanath 2000, फिर 1000 इसने कैश पेमेंट कर दिया तो सेकेंड एंट्री हो जाएगी Vishwanath debit to cash, cash paid 1000 और जो बैलेंस जो 1000 अमाउंट थी उसके लिए ये विपत्र पे स्वीकृति दे रहा है तो उसकी एंट्री हो जाएगी Vishwanath debit to bills payable account, acceptance given for three month, तो 1000 इसकी एंट्री हो जाएगी। और बिल्स पेबल नेक्स्ट और लास्ट जब अमाउंट रिसीव होगा यहाँ पर तब एंट्री हो जाएगी bills payable account debit to cash account 1000 से। एक्स ने 1 अप्रैल 2017 को वाई को तीस हजार रुपए का माल बेचा तथा एक्स ने वाई पर दो माह की अवधि का तीस हजार रुपए का एक बिल लिखा। वाई ने इस पर अपनी स्वीकृति प्रदान करके एक्स को लौटा दिया। एक्स ने छह प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से इसे भुना लिया। देय तिथि पर बिल का भुगतान कर दिया गया। दोनों पक्षों की पुस्तकों में जनरल के आवश्यक लेखे कीजिए। इस क्वेश्चन में हमको बहुत सावधानी से ये देखना है कि इसमें ड्रॉवर यानी कि लेखक कौन है और एक्सेप्टर यानी कि स्वीकर्ता कौन है। अब यहाँ सबसे पहले हम देख रहे हैं कि क्योंकि x ने y को माल बेचा यानी कि x जो है वो विपत्र का लेखक है, ड्रॉवर है और विक्रेता है, और क्योंकि उसने y को माल बेचा है तो y क्रेता है या हम कहें स्वीकर्ता है विपत्र का यानी एक्सेप्टर है। तो सबसे पहले हम x की पुस्तक में जनरल एंट्री करेंगे। फर्स्ट एंट्री ये जो y को माल बेचेगा उसकी की जाएगी, तो यहाँ पर फर्स्ट एंट्री हो जाएगी y debit to sales account being good sold to Y on credit thirty thousand से इसकी एंट्री हम करेंगे। उसके बाद जब Y इस विपत्र पर स्वीकृति देगा और फिर वापस करेगा X को, तो यहाँ पर X अपनी पुस्तक में जनरल एंट्री करेगा bills receivable account debit to Y's account being Y's given acceptance for bill thirty thousand से इसकी एंट्री हम करेंगे। और जब इस विपत्र को X जो है वो सिक्स परसेंट डिस्काउंट पे बट्टे पे भुना लेगा तो इस कंडीशन में वो भुनाने की एंट्री करेगा bank account debit discount account debit to bills receivable account being bills discounted before the purity period at the rate of rupees six percent per annum. अब यहाँ पर हमको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कि डिस्काउंट कितना दिया जाए। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि थर्टी थाउजेंड का बिल था, सिक्स परसेंट पर एनम है और टू मंथ के लिए वो लिखा गया है। तो यहाँ पर हम कैलकुलेशन करेंगे थर्टी थाउजेंड इंटू टू into six divided by twelve into hundred. तो यहाँ पर ये अमाउंट आ जाएगी थ्री हंड्रेड के, और जिसको कि हम डिस्काउंट में लिख देंगे। और यहाँ हम देख रहे हैं कि टोटल जो बिल था वो थर्टी थाउज़ेंड का था, जिसमें थ्री हंड्रेड जो है वो डिस्काउंट आ गया, यानी कि अमाउंट जो रिसीव होगी एक्स को वो होगी twenty nine thousand seven hundred. तो जब एक्स अपनी बुक में एंट्री करेगा बैंक अकाउंट डेबिट, तो वहाँ पर वो twenty nine thousand seven hundred से एंट्री करेगा। डिस्काउंट जो डेबिट होगा वो 300 से होगा और टोटल बिल्स रिसीवेबल की अमाउंट थर्टी थाउज़ेंड जो कि क्रेडिट में जाएगी। तो ये तो हमने एक्स की बुक में एंट्री कर दी। अब हमको वाई यानी कि एक्सेप्टर की बुक में भी एंट्री करनी है। तो वाई क्योंकि वो परचेस कर रहा है, क्रेता है, तो सबसे पहले वो क्रय करने की ही एंट्री करेगा अपनी बुक में, और किससे क्रय कर रहा है वो एक्स से। तो यहाँ पर वो एंट्री करेगा purchase account debit to X account being goods purchase on credit from X. Thirty thousand से ही एंट्री करेगा। इसके बाद ये इस थर्टी थाउज़ेंड की अमाउंट पर, क्योंकि प्रश्न में दिया रहता है स्पष्ट रूप से कि अपनी स्वीकृति वो प्रदान किया और एक्स को लौटा दिया, तो जब वो इस बिल पर स्वीकृति प्रदान करेगा तो वो सेकेंड एंट्री करेगा X debit to bills payable account being acceptance given for bill, और थर्टी थाउज़ेंड से वो इसकी एंट्री करेगा। नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि ए एक्स जो था उसको बट्टे पर भुना लिया, यानी कि कुल मिलाकर पेमेंट हो गया ये माना जाएगा। तो पेमेंट की नॉर्मल वो एंट्री करेगा, यहाँ पर भुनाने की या बट्टे की डिस्काउंट की किसी प्रकार की एंट्री हमने देखा वीडियो में भी कि एक्सेप्टर के हाथों होती नहीं है, नॉर्मल पेमेंट हो गया, इसकी एंट्री यहाँ पर करनी है। तो एक्सेप्टर यानी कि वाई की बुक में थर्ड एंट्री जो होगी वो हो जाएगी bills payable account debit to bank account being payment of bill made. तो ये थर्टी थाउज़ेंड से एंट्री हो जाएगी। एक्स ने वाई पर दो माह की अवधि का एक बिल तीन हजार रुपए का लिखा। वाई ने इस पर अपनी स्वीकृति प्रदान करके एक्स को लौटा दिया। एक्स ने इसे छह प्रतिशत प्रतिवर्ष की दर से भुना लिया। देय तिथि पर बिल का भुगतान कर दिया गया। दोनों पक्षों के पुस्तकों में जनरल के लेखे कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि एक्स ने वाई पर एक बिल लिखा है और एक नया पॉइंट जो इसमें यह है कि बिल को बट्टे पे भुनाया गया है। तो सबसे पहले तो हमको यहाँ पर बहुत सावधानी से ये देखना है कि इसमें लेखक कौन है, स्वीकर्ता कौन है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक्स ने वाई पर बिल लिखा है, यानी कि एक्स जो है वो लेखक है, ड्रॉवर है, और वाई जो है वो एक्सेप्टर है, यानी कि स्वीकर्ता है। तो सबसे पहले हम एक्स की पुस्तकों में एंट्री करेंगे बिल के स्वीकृत होकर प्राप्त होने की। तो फर्स्ट एंट्री एक्स यानी कि लेखक की पुस्तक में हो जाएगी bills receivable account debit to Y's account being acceptance given on bill 3000 से एंट्री होगी।
और उसके बाद क्योंकि प्रश्न में दिया गया है कि Y ने स्वीकृत करके वापस किया और छह प्रतिशत की दर से X ने इसे बट्टे पर भुना लिया। तो क्योंकि जब X जो लेखक जो है वो बट्टे पर भुनाता है विपत्र को तो यहाँ पर हमने जैसे कि वीडियो में देखा बट्टे पे भुनाने की एंट्री होती है लेखक के यहाँ। Bank debit discount account debit to bills receivable account. Narration हम यहाँ लिखते हैं being bills discounted with the bank with six percent being bill discounted with the bank six percent per annum. और डिस्काउंट की कैलकुलेशन यहाँ पर हम करेंगे। तो एक चीज हमको बहुत सावधानी से यहाँ पर देखना है कि कितने मंथ का डिस्काउंट हम यहाँ पर कैलकुलेट करें। तो एक तो यहाँ पर दिया गया है स्पष्ट रूप से कि x ने y पर दो माह की अवधि का बिल लिखा, यानी कि दो माह का पूरा का पूरा डिस्काउंट हमको कैलकुलेट करना है। कई बार ऐसा होता है कि एक माह पूर्व भुना लिया तो दो माह की अवधि के विपत्र को अगर वो एक माह की पूर्व भुना लेता है, इसका अर्थ ये होता है कि केवल एक माह का ही डिस्काउंट हमको कैलकुलेट करना है। लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है, तो पूरा का पूरा दो माह का हमको यहाँ पर डिस्काउंट कैलकुलेट करना है। तो ये वर्किंग नोट में हम छोटा सा एक वर्किंग नोट बना लेंगे। ये हो जाएगा three thousand into six into two divided by twelve into hundred और कैलकुलेशन हम करेंगे तो देखेंगे कि थर्टी रुपीज हमको डिस्काउंट यहाँ पर प्राप्त हो रहा है। तो और टोटल जो अमाउंट पेबल थी वो थ्री थाउज़ेंड थी, जिसमें से थर्टी रुपीज का डिस्काउंट हो गया। तो यहाँ पर जो हमारी नेट अमाउंट बैंक में आ जाएगी वो हो जाएगी टू थाउज़ेंड नाइन हंड्रेड सेवेंटी। तो यहाँ हमारी जो जनरल एंट्री हमने की है बैंक अकाउंट डेबिट, इसमें आ जाएगा two thousand nine hundred seventy, discount account debit इसमें आ जाएगा थर्टी और टू बिल्स रिसीवेबल यानी कि टोटल थ्री थाउज़ेंड। इसी तरह से हम एक्सेप्टर यानी कि स्वीकर्ता की बुक में एंट्री कर लेंगे। तो क्योंकि जो स्वीकर्ता जो है उसने Y जो है उसने X को विपत्र पर स्वीकृति दी है, तो वो अपनी बुक में फर्स्ट एंट्री करेगा X debit to bills payable account being given acceptance on bills of exchange. Three thousand से हम इसकी एंट्री करेंगे। और अना और भुगतान की जो एंट्री है उसमें डिस्काउंट वगैरह यहाँ पर हमको कैलकुलेट करने की या लिखने की जरूरत नहीं है। Normal bill bills of exchange की पेमेंट की जो एंट्री होती है वही एंट्री यहाँ पर होगी। तो यहाँ सेकेंड एंट्री वाई के बुक में हो जाएगी bills payable account debit to cash account और थ्री थाउज़ेंड से हम इसकी एंट्री करेंगे। नरेशन हम यहाँ पर लिखेंगे being payment of bills of exchange made.
प्रकाश तीन हजार पाँच सौ रुपए का माल विनय को बेचता है और इस राशि के लिए तीन माह की अवधि का एक विपत्र विनय पर लिखता है, जिसे विनय स्वीकृत करके देता है। प्रकाश इस बिल को 12 प्रतिशत वार्षिक की दर से बैंक से भुना लेता है, परिपक्वता तिथि पर इस बिल का भुगतान कर देता है। दोनों पक्षों में जनरल के आवश्यक लेखे कीजिए। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार हैं, प्रकाश और विनय। बहुत सावधानी से हमको देख लेना है कि यहाँ पे लेखक यानी कि ड्रॉवर कौन है और स्वीकर्ता यानी कि एक्सेप्टर कौन है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि प्रकाश ने जो है विनय को माल बेचा है, तो प्रकाश जो है वो उसने सेल किया है, वो विक्रेता है यानी कि वो लेखक है यानी ड्रॉवर है, और विनय जिसने कि माल खरीदा है वो एक्सेप्टर यानी कि स्वीकर्ता है। तो सबसे पहले हम प्रकाश की पुस्तकों में एंट्री कर लेंगे जो कि ड्रॉवर है, और ये विनय को जब माल बेचेगा तो फर्स्ट एंट्री ये माल के बेचने की करेगा, जो कि हो जाएगी Vinay debit to sales account being good sold to Vinay 3500। अब जबकि ये विनय से स्वीकृति प्राप्त करके बिल को वापस लेगा तो ये अपने बुक्स ऑफ अकाउंट पे जनरल एंट्री करेगा, bills receivable account debit to Vinay being acceptance on bills of exchange. 3500 से इसकी एंट्री की जाएगी। और नेक्स्ट क्योंकि यहाँ पर दिया गया है प्रकाश इस बिल को 12 प्रतिशत वार्षिक की दर से बैंक से भुना लेता है, तो इस कंडीशन में हमको इस पे कैलकुलेशन करनी होगी कि डिस्काउंट कितना आएगा। तो क्योंकि तीन माह की अवधि का बिल है तो यहाँ बहुत आसानी से इसको कैलकुलेट कर लेंगे। 12 प्रतिशत की दर से बट्टा है इसमें, तो 3500 into twelve into three divided by twelve into hundred, इसको हम कैलकुलेशन करेंगे तो 105 रुपीज हमको यहाँ पर डिस्काउंट मिल रहा है, दिखाई दे रहा है। तो यहाँ हम जनरल एंट्री कर लेंगे बट्टे पर भुनाने की, bank account debit discount account debit to bills receivable account. तो टोटल हमने देखा कि 3500 का बिल था, इसमें से 105 जो है वो इसको डिस्काउंट चला गया, तो तो 3500 माइनस 105 यानी कि बैंक में जो अमाउंट जाएगी वो हो जाएगी 3395। अब क्योंकि हमने यहाँ पर जनरल एंट्री की है, bank account debit discount account debit to bills receivable account, तो बैंक में हम फाइनल अमाउंट डिस्काउंट वगैरह सब माइनस करने के बाद जो आती है वो लिखते हैं। तो बैंक डेबिट में यहाँ पर आएगा 3395, डिस्काउंट हमने कैलकुलेट किया है 105, तो टोटल बिल्स रिसीवेबल हो जाएगा यहाँ पर 3500।
अब क्योंकि ये जो एंट्री थी वो हमने प्रकाश की पुस्तकों में की है, क्योंकि प्रकाश लेखक था, ड्रॉवर था, तो उसने विपत्र को लिखने की, उस पर स्वीकृति प्राप्त करने की और भुना कर पैसे प्राप्त करने की एंट्री अपने अकाउंट में की है। अब हमको एंट्री करनी है विनय जो कि स्वीकर्ता है, स्वीकर्ता की बहियों में। तो स्वीकर्ता की बही में क्योंकि फ़र्स्ट तो वो परचेस करेगा प्रकाश से, तो परचेस करने की एंट्री करेगा purchase account debit to Prakash account. 3500 का इसने सामान माल जो है वो परचेस किया है, 3500 से हम इसकी एंट्री करेंगे। सेकेंड पॉइंट जो है विपत्र पर स्वीकृति देगा वो। प्रोसेस इसका यही होता है कि माल खरीदेगा, फिर विपत्र पर स्वीकृति देगा, फिर वो विपत्र पर पेमेंट करेगा। इस बीच में अगर बेचान हो जाता है, बट्टे पर भुना लिया जाता है, तो किस तरह से एंट्रीज चेंज होती है वो हमने देखा। तो फ़िलहाल यहाँ पर जो है वो बिल्स पेबल बिल पे स्वीकृति दे रहा है, तो स्वीकृति देने की एंट्री वो अपने यहाँ सेकेंड एंट्री करेगा, Prakash debit to bills payable being acceptance made on bills of exchange, और 3500 से ही इसकी एंट्री हम करेंगे। अब जो जो कि बट्टे पर भुना लिया गया है विपत्र, यानी कि उस पर पेमेंट जो है वो हो गई है, तो एक्सेप्टर की बुक में थर्ड एंट्री जो होगी वो होगी bills payable account debit to cash account और 3500 से इसकी एंट्री करेंगे। एक जनवरी 2008 को जय ने विजय से 2000 रुपए का माल खरीदा और दूसरे दिन आधा धन नगद देकर शेष राशि के लिए बिल पर दो माह की स्वीकृति दी। 4 जनवरी को विजय ने इसे 5 प्रतिशत प्रतिवर्ष वार्षिक बट्टे पर भुना लिया। देय तिथि पर जय ने अपनी स्वीकृति चुका दी। विजय और जय के पुस्तकों में जनरल की आवश्यक प्रविष्टियाँ कीजिए। यहाँ पर हमको बहुत ध्यान से देखना है किसने किसको माल बेचा, किसने माल खरीदा, कौन विक्रेता है, कौन क्रेता है, कौन लेखक है, कौन स्वीकर्ता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जय ने विजय से माल खरीदा, यानी जय जो है वो क्रेता है, एक्सेप्टर है। इसका मतलब विजय जो है वो विक्रेता है, यानी कि लेखक है, यानी कि ड्रॉवर है। तो सबसे पहले हम जो एंट्री करेंगे वो विजय की पुस्तक में करेंगे, यानी ड्रॉवर यानी लेखक की पुस्तक में करेंगे। और फ़र्स्ट एंट्री जो हमारी होगी वो इस फ़र्स्ट पॉइंट के लिए होगी, जबकि जय ने विजय से दो हजार रुपए का माल खरीदा, या फिर हम इसको इस तरह से समझे कि विजय ने जय को दो हजार रुपए का माल बेचा। तो फ़र्स्ट एंट्री अपनी बुक में करेगा Jay debit to sales, Jay debit to sales being good sold to Jay, और 2000 से इसकी एंट्री हम करेंगे।
आगे दिया गया है कि दूसरे दिन आधा धन नगद देकर शेष राशि के लिए दो माह का बिल स्वीकृत किया। तो इस एक पॉइंट पे दो एंट्री होगी। एक एंट्री तो आधा धन नगद देने की होगी और दूसरा धन विपत्र पर स्वीकृति देने की होगी। तो यहाँ पर फ़र्स्ट एंट्री जो होगी जिसमें आधा धन प्राप्त हो जा रहा है जैसे तो यहाँ एंट्री हो जाएगी second cash account debit to Jay, cash receive from Jay. और क्योंकि 2000 का आधा यानी कि 1000 होता है तो 1000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। और अब जो बाकी 1000 बच गया उसके लिए एक विपत्र इसको स्वीकृत होकर प्राप्त हो रहा है। तो इस कंडीशन में क्योंकि ये लेखक है तो जनरल एंट्री हो जाएगी bills receivable account debit to Jay. तो थर्ड एंट्री हमारी हो जाएगी bills receivable account debit to Jay और 1000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। 50 परसेंट ही अब रिसीवेबल Bill's of EXCHANGE के लिए बचा है, बाकी 50 परसेंट की कैश पेमेंट की जा चुकी है। नेक्स्ट पॉइंट, जबकि चार जनवरी को विजय ने इसे पाँच प्रतिशत वार्षिक बट्टे पर भुना लिया। तो भुनाने की एंट्री हम लेखक के यहाँ करेंगे, bank account debit, discount account debit to bills receivable account. और यहाँ पर हम देखते हैं कि बिल कितने का था, तो यहाँ हम देख रहे हैं कि 1000 का ये बिल था, क्योंकि 50 परसेंट के लिए बिल हमको यहाँ पर लिखना है, तो ये हो जाएगा 1000 into five into two divided by twelve into hundred. तो ये अमाउंट आ जाएगी यहाँ पर डिस्काउंट की 8.33 और टोटल क्योंकि हमने देखा 1000 का ये बिल था, इसमें 8.33 जो है वो डिस्काउंट मिल गया। तो यहाँ पर हमको जो एंट्री करनी है बैंक में, वो एंट्री हम 1000 माइनस एट पॉइंट थ्री थ्री से ही करेंगे, जो कि हो जाएगी 991.67। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी बैंक अकाउंट डेबिट 991.67 से, डिस्काउंट अकाउंट डेबिट 8.33 से और एंड बिल्स रिसीवेबल जो क्रेडिट होगा वो टोटल 1000 से होगा। अब सेकेंड पार्टी यानी कि एक्सेप्टर यानी जय की बुक में हम एंट्री करेंगे, तो फर्स्ट जबकि ये गुड्स परचेस करेगा तो इसकी एंट्री हो जाएगी purchase account debit to Jay और 2000 से ये गुड्स परचेस कर रहा है, 2000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। और नेक्स्ट जबकि फिफ्टी परसेंट अमाउंट को ये कैश में दे दे रहा है तो उसके तो इसके लिए यहाँ पर हम एंट्री करेंगे Vijay debit to cash second entry, और टू वन थाउजेंड से हम इसकी एंट्री करेंगे क्योंकि फिफ्टी परसेंट राशि उसने नगद दे दी है। उसके बाद बचा है जो बैलेंस वन थाउजेंड, उस पर हमको एक विपत्र लिखना है, तो उसके लिए हम यहाँ पर एंट्री करेंगे Vijay debit to bills payable account one thousand से हम इसकी एंट्री करेंगे। और जब इस पे पेमेंट हो जाएगा यानी कि उसने बैंक से बट्टे पे भुना लिया तो पेमेंट हो गया, तो पेमेंट की एंट्री एक्सेप्टर यानी कि जय की बुक में हो जाएगी bills payable account debit to cash account one thousand से।